तो इन दिनों काफ़ी बारिश हो रही है और सावन का महीना भी आने वाला है। सावन के महीने में कुछ सावधानियाँ बरतनी पड़ती हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आएगा। सावन के मौसम में दही बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाता है, जो कि हमारे पेट के लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है और अम्लता को भी बढ़ाता है। इसलिए सावन में कढ़ी खाने के लिए मना किया जाता है। सावन के मौसम में बैंगन नहीं खाने चाहिए, क्योंकि इन दिनों बैंगन में कीड़े पड़ जाते हैं जो कि आसानी से निकलते भी नहीं हैं और ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी नुकसानदायक है। सावन के महीने में बारिश होने की वजह से कीड़े मकोड़े बहुत हो जाते हैं। अगर कोई कीड़ा गलती से काट भी ले तो उस पर तुरंत बर्फ़ लगाना चाहिए और इसे ठंडक मिलती है और सूजन से आराम मिलता है। सावन के मौसम में पाचन तंत्र काफ़ी कमज़ोर हो जाता है, इसलिए जंक फूड, तली हुई चीज़ें, मांस, मच्छी खाने से हमेशा बचें। इन दिनों बारिश होने के कारण इन्फेक्शन होने का डर हमेशा बना रहता है, तो अपने घर में हमेशा डेटॉल से ही पोछा लगा के रखें, ये आपको बीमारियों से बचाएगा। यह महीना बहुत आलस वाला होता है और शरीर में हमेशा थकावट भी बनी रहती है, इसलिए अपने पाचन तंत्र को मजबूत रखने के लिए स्वास्थ्यवर्धक खाना ही खाएं और बाहर का खाना खाने से बचें। इस महीने में भगवान शिव जी की पूजा की जाती है। इस महीने में भगवान शिव जी के व्रत रखे जाते हैं और व्रत ना रख सके तो पूजा ज़रूर करें, इससे मन को बहुत शांति मिलती है। इस मौसम में बैक्टीरिया, वायरल या एलर्जी के कारण आंखें भी हमारी लाल हो जाती हैं या आंखों में सूजन आ जाती है, खुजली होने लगती है। तो इस मौसम में अपनी आंखों का खास ध्यान रखें। आंखें लाल होने पर या सूजन होने पर आंखों को बिल्कुल भी ना रगड़ें, ठंडे पानी से आंखों को धोएं, हाथों को साफ रखें और डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। बारिश के महीने में हमारे बाल भी काफ़ी ज़्यादा चिपचिपे होते हैं, बाल झड़ने भी लगते हैं। बालों में गुनगुना नारियल के तेल को लगाने से बालों को पोषण मिलता है और बाल मुलायम बने रहते हैं। इस मौसम में हमारी त्वचा काफ़ी ज़्यादा चिपचिपी और तेलीय हो जाती है। इसके लिए अपने चेहरे पर मुल्तानी मिट्टी, बेसन या खीरे का फेस पैक लगाएं। इससे चेहरे का एक्स्ट्रा ऑयल हट जाएगा और चेहरे पर चमक आ जाएगी। आज मैंने आपके साथ जितनी भी टिप्स शेयर की हैं, कहने को तो ये बहुत छोटी हैं पर बड़ी काम की बातें हैं ये। उम्मीद करूंगी आपको मेरी ये आज की वीडियो पसंद आएगी और अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Jyotsna Sagar all in one में आपका स्वागत है। Thanks for watching.